bhagalpur में दुर्गा पूजा के अवसर पर विभिन्न दुर्गा मंदिरों में मां दुर्गा की प्रतिमा का पट खुलते ही भक्तों का भारी जन सैलाब उमड़ पड़ा। जैसे ही पट खोले गए, श्रद्धालु पूजा पाठ के लिए मंदिर परिसर में एकत्रित हो गए। अष्टमी, नवमी और दसवीं के दिन विशेष पूजा का शुभ मुहूर्त माना जाता है, जिसके चलते भक्तों की भीड़ और भी बढ़ गई है। दुर्गा मंदिर के अध्यक्ष ने बताया कि आने वाले दिनों में जागरण कार्यक्रम और कलश विसर्जन के साथ माँ दुर्गा की प्रतिमा का विसर्जन किया जाएगा। इस दौरान मंदिर परिसर में दर्जनों भक्तों की उपस्थिति बनी रही। वहीं सुल्तानगंज प्रखंड में भी सातवीं पूजा के अवसर पर विभिन्न दुर्गा मंदिरों में मां दुर्गा की प्रतिमा का पट खुलते ही भक्तों की भारी भीड़ उमड़ पड़ी। भक्तों ने मंदिर परिसर में पूजा पाठ और दर्शन के लिए उमंग और श्रद्धा के साथ हिस्सा लिया। वहीं गुरुवार को सातवीं पूजा का आयोजन चार बजे तक चला, जिसके बाद अष्टमी पूजा का शुभारंभ हुआ। वहीं शुक्रवार को अष्टमी, नवमी और दसवीं की पूजा विशेष रूप से शुभ मानी जाती है। दुर्गा मंदिर के अध्यक्ष के अनुसार आज और कल जागरण कार्यक्रम भी आयोजित किए जाएंगे। वहीं शनिवार को कलश विसर्जन होगा और रविवार देर रात तक मां दुर्गा की प्रतिमा का विसर्जन किया जाएगा। इस दौरान बड़ी संख्या में भक्त मंदिर में उपस्थित रहे। bhagalpur सुल्तानगंज थाना क्षेत्र के पिलदौरी गली में एक्सिस बैंक कर्मी अभिषेक कश्यप का शव बंद कमरे में मिलने से पूरे इलाके में सनसनी फैल गई है। मृतक के परिवार वालों ने बताया कि अभिषेक बुधवार देर शाम बड़ी दुर्गा मंदिर में प्रतिमा स्थापित करने के बाद घर लौटे थे और रात का खाना खाकर अपने कमरे में सोने चले गए। अगली सुबह जब दरवाजा नहीं खुला तो किसी तरह दरवाजा खोलकर उन्हें बेहोशी की हालत में पाया गया, जिसके बाद तुरंत उसे रेफरल अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। वहीं घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और एफ एस एल और डॉग स्क्वाड की टीम को बुलाकर जांच शुरू की गई। पुलिस अधिकारियों ने बताया कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही मौत के सही कारण का पता चल पाएगा। इस दौरान विधि व्यवस्था डी एस पी चंद्रभूषण सिंह और थानाध्यक्ष प्रियरंजन ने घटनास्थल पर पहुंचकर परिजनों से जानकारी ली। वहीं घटना के बाद मौके पर पुलिसकर्मी और परिजन मौजूद रहे।
जाने के टाइम में होता था ना, तब ये उठता था आठ बजे। तब जो सोया है तो हम अपना पूजा पाठ कर रहे थे धीरे धीरे। तो दो तीन बार डगडगाए, चाय पिएगा उठो ना। तो मेरा गोतनी का बेटा है, पड़ोसी है, तो वो नौकरी करता है, तो वो आया हमसे मिलने के लिए चाची। तो बोले देखिए सोनू नहीं उठ रहा है, जाइए ना उठाइए ना आप।
तो बोला कि ऐसे सोने न दीजिए, हम लोग भी आते हैं ना तो सो जाते हैं ऐसे। तो हम बोले हो उठाइए, पूजा पाठ का दिन है। तो वो बोला, फिर मन नहीं रहा गया, फिर थोड़ा देर के बाद उसी को बुला के लाए। बोला कि उसको फिर ढग ढगाया, बोला चाची सोने दीजिए ना, काहे तंग कर रहे हैं। तो बगल में है ना बरखी है, तो वो आया, बोला चाची नौता है, आइएगा खाने के लिए सो पड़ी। हमने पहले सोनू को उठाइए, उसके बाद कौन चीज बोलता कुछ कीजिएगा।
उससे भी पूछताछ कीजिए, ये दो बार काहे बोला कि सोने दीजिए सोने दीजिए, हमको शंका लगा।
अरे वो कौन चीज बोलता है, बच्चा न है, वो भी नौकरी न करता है, तो जानबे करते हैं बच्चा बुतरू आता है अथी हो जाता है।
अन्य परिवार जन के तरफ से किसी पे संदेह व्यतीत किया जा रहा है। रात में भी सोया था तो कमरे गेट लगा के ही सोया था और सुबह उठने पर पता चला कि गेट बंद है, फिर उठा नहीं, फिर सबके साथ गेट खोला गया। अभी पोस्टमार्टम के बाद हम लोग कह पाएंगे। शरीर में भी जख्म। टीम और डॉग स्क्वाड भी विजिट करके गई है। पहले पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद ही हम लोग अनुसंधान चल रहा है, हर एंगल से इसके अनुसंधान जो भी सामने आएगा आप लोगों को बताया। पोस्टमार्टम के बाद ही।
bhagalpur के सुल्तानगंज थाना क्षेत्र के महेशी पंचायत में सुबह करीब नौ बजे एक मोटरसाइकिल अनियंत्रित होकर दीवार से टकरा गई, जिससे दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। वहीं ग्रामीणों के सहयोग से एस आई बबलू पंडित ने घायलों को सुल्तानगंज रेफरल अस्पताल भेजा, जहां प्राथमिक उपचार के बाद बेहतर इलाज के लिए उन्हें bhagalpur जवाहरलाल नेहरू चिकित्सा महाविद्यालय रेफर किया गया। घायलों की पहचान महेशी पंचायत के वार्ड नंबर एक निवासी सुरेश मंडल के पुत्र गोलू कुमार और विदेशी मंडल के पुत्र विशाल कुमार के रूप में हुई है। bhagalpur के बाईपास थाना क्षेत्र के रामनगर गांव में फसल को मवेशियों द्वारा नुकसान पहुंचाने को लेकर दो पक्षों के बीच जमकर मारपीट हुई। इस घटना में एक पक्ष से एक पुरुष विनोद दास और उसकी पत्नी अमिला देवी गंभीर रूप से घायल हो गई। जानकारी के अनुसार विनोद दास के खेत में अभिषेक कुमार का मवेशी फसल को नुकसान पहुंचा रहा था। जब विनोद ने अभिषेक और उसके परिवार से शिकायत की तो अभिषेक नाराज हो गया और उसने विनोद और उसकी पत्नी के साथ मारपीट की। वहीं घटना की सूचना मिलने पर बाईपास थाना की पुलिस मौके पर पहुंची और घायलों को जगदीशपुर रेफरल अस्पताल भेजा गया, जहां से बेहतर इलाज के लिए उन्हें मायागंज अस्पताल रेफर कर दिया गया। फिलहाल पुलिस इस मामले की जांच कर रही है।
मामला यही था कि मेरा भाई दुकान गया था और उधर से जब लौट रहा था तो वो जो है ना मारपीट करने लगा। और जब वो चिल्लाया तो मेरा चाचा वो अभिषेक कुमार, पिता का नाम अशोक दास, उसका जितना फैमिली है सब उसको मारपीट करने लगा। उ, उसके बाद जब मेरा चाचा गया बचाने के लिए तो चाचा को मार के घायल कर दिया। उसके बाद अब चाची गया, चाची को भी मार के पूरा घायल कर दिया। जो कि उसके बाद हम लोग घर में नहीं थे, हम लोग खेत पे गए थे, वहाँ से परोल तोड़ के वहाँ जाते मंडी।
उसके बाद हम लोग थाना पे आए तो यहाँ से लिख के दिया कि जाओ इलाज कराने के लिए। तो हम लोग गए जगदीशपुर, वहाँ से रेफर कर दिया मायागंज, जो कि वहाँ इलाज करवाएं। थाना प्रभारी ने कहा पहले इलाज करा के आओ, उसके बाद एक आवेदन दे देना। उसके बाद हम लोग आए हैं कि जो आरो, जो भी आरोपी है उन उनके विरुद्ध ठोर से ठोर कार्रवाई किया जाए।
भागलपुर में नवरात्र के अवसर पर भी गार्डन मैरिज हॉल में डांडिया नाइट का आयोजन किया गया। इस आयोजन का उद्घाटन जंगली जंक्शन रेस्टोरेंट के प्रोपराइटर बबली किशोर, अभिषेक किशोर, निगम पार्षद रूपा कुमारी और मुजाहिदपुर थाना अध्यक्ष ने दीप प्रज्वलित कर किया। इस डांडिया नाइट में खासकर महिलाओं में भारी उत्साह देखा गया, जिन्होंने पारंपरिक वेशभूषा में बढ़ चढ़ कर भाग लिया। गरबा और डांडिया जो कभी सिर्फ गुजरात के लोक नृत्य थे, अब देश भर में नवरात्र के उत्सव का हिस्सा बन चुके हैं।
साथ ही यहाँ पे जितने भी डांडिया जो खेल रहे हैं बच्चे, छोटे बच्चे, बड़े बच्चे जो भी हैं, हमारे थाना प्रभारी सभी को मैं नवरात्रि की शुभकामनाएं देती हूँ।
भागलपुर से हैं और घर बनवाने, घर खरीदने या बेचने के बारे में सोच रहे हैं तो आपके लिए लेकर आया है Baba Sarkar construction and real estate company एक सुनहरा मौका, जहां आपको मिलता है अपने घर को नया two D three D design के साथ साथ अपना पसंदीदा डिजाइन करवाने का मौका। जमीन का नक्शा से लेकर भवन निर्माण, इंटीरियर डेकोरेशन, फिनिशिंग जैसे टाइल, प्लम्बरिंग, इलेक्ट्रिकल, फर्नीचर इत्यादि सारा काम होता है। तो आज ही संपर्क करें Baba Sarkar construction and real estate company, S P Kothi, Tilka Manjhi, Bhagalpur. हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है seven five four five eight zero one four eight seven. दूसरा नंबर है nine three zero four six three zero one seven two.
शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य अनुदेशक संघ ने भागलपुर के सैंडिस कंपाउंड योग स्थल पर एक बैठक का आयोजन किया। दरअसल बैठक का मुख्य उद्देश्य अनुदेशकों को अंशकालिक से पूर्णकालिक करने और वेतन विसंगतियों को दूर करने पर चर्चा करना था। संघ ने अंशकालिक पद का धब्बा खत्म करने के लिए भिक्षाटन और धरना प्रदर्शन का प्रस्ताव रखा। वहीं महिला अनुदेशक नीलम कुमारी ने कहा कि उन्हें मात्र आठ हजार रुपये का वेतन मिलता है, जिससे परिवार का गुजारा करना बहुत मुश्किल है। त्यौहार के समय भी वे अपने बच्चों के लिए नए कपड़े या सामान नहीं खरीद पा रही है। उत्तर प्रदेश से आए अनुदेशक रमेश कुमार ने भी अपनी आर्थिक तंगी का जिक्र किया, जिसमें किराया और खाने का खर्च मुश्किल से पूरा हो पाता है। उन्होंने कहा कि यदि बिहार सरकार जल्द कोई ठोस कदम नहीं उठाती है तो अनुदेशक भिक्षाटन और धरना प्रदर्शन करेंगे। बैठक में दर्जनों अनुदेशक शामिल हुए।